आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी सेवियों की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसके सामने आप हलवा खीर खाना भूल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के रेसिपी शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें यहाँ पर लेना है एक पैन और उसमें हमें एक गिलास पानी डाल देना है और इन सेमियों को हम यहाँ पर गुड़ से बना करके तैयार करेंगे। तो इसलिए हमें यहाँ पर लेना है एक कटोरी गुड़ और गुड़ को हमें पानी में डाल देना है। हमें यहाँ पर गुड़ का पानी बना लेना है। तो इसको हमें अभी साइड में रख देना है, अच्छे से हमें इसमें उबाल आने देना है। तो अभी हमें यहाँ पर आधा गिलास पानी और ऐड कर देना है। मुझे यहाँ पर कम लग रहा है तो मैंने यहाँ पर आधा गिलास पानी और ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर पानी सेवियों के हिसाब से रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक कटोरी seviyan बनाऊँगी तो उस हिसाब से हमें यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी काफ़ी रहेगा। अगर आप यहाँ पर seviyan दो कटोरी बना रहे हैं तो आपको यहाँ पर तीन गिलास पानी डाल देना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से अच्छे से हमें यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है और इसी तरीके से हमें इसको छोड़ देना है। और ये जो seviyan हैं मात्र पाँच मिनट में बन करके तैयार हो जाती है। तो एक साइड में आपको यहाँ पर गुड़ का पानी उबलने के लिए रख देना है और दूसरी गैस पर हमें कढ़ाई को चढ़ा देना है और तीन चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है देसी घी। तो घी को अच्छे से हमें यहाँ पर गर्म कर लेना है और ये seviyan जो है बहुत ही कम घी में बन कर के तैयार होती हैं। तो हमें यहाँ पर सबसे पहले लेने हैं ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स को हमें यहाँ पर घी में अच्छे से भून लेना है। इससे जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है सेवियों का। आप यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार ये seviyan इस तरीके से बना करके खा ली तो आप इन सेवियों को हफ्ते में तीन से चार बार ज़रूर बना करके खाएंगे। तो यहाँ पर हमें लेने हैं काजू बादाम और थोड़े से हम यहाँ पर लेंगे मखाने। आप चाहें तो यहाँ पर किशमिश भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मुझे किशमिश का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो मैंने यहाँ पर किशमिश नहीं डाली है। तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः काजू, पाँच से छः बादाम और एक कटोरी यहाँ पर ले लिए हैं मखाने। अब सभी को हमें यहाँ पर अच्छे से भून करके तैयार कर लेना है। तो इस तरह से धीमी धीमी आंच पर हम इसको लगातार चलाते जाएंगे और इसको हमें अच्छे से भून लेना है। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है अगर इस तरीके से आप ड्राई फ्रूट्स को भून करके डालेंगे। और जो मखाने होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर मखाने ज़रूर से डालें। बाकी आप यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स अपनी पसंद के कोई भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, उसका टेस्ट भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो जब भी आप यहाँ पर नारियल डालें तो जो बाज़ार वाला आता है डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, वो आप यहाँ पर ना डालें, उसका टेस्ट बहुत ही अजीब आता है। तो आप यहाँ पर जब भी डालें तो जो घर का नारियल होता है उसको कद्दूकस करके ही डालें, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है हमारे ड्राई फ्रूट्स अच्छे से भून करके तैयार हो चुके हैं। तो अब हमें सभी ड्राई फ्रूट्स को एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है।
तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर काजू बादाम को साबुत ही डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर इनको बारीक बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। तो जैसे भी आपको पसंद है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो अब हमें यहाँ पर लेनी है seviyan. तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी के लिए हमें जो seviyan लेनी है वो हमें यहाँ पर बारीक टूटी हुई लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैंने जवे लिए हैं ये मैंने हाथ के टूटे हुए लिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पर मार्केट के भी ले सकते हैं, लेकिन जो बिल्कुल पतली वाली seviyan आती है वो हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं लेनी है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर पहले से इनको रोस्ट करके रखा हुआ है। अगर आपके पास यहाँ पर रोस्टेड नहीं है तो आप इनको पहले हल्का सा भून लें। तो मैंने यहाँ पर इनको ड्राई रोस्ट किया है। अब हमें यहाँ पर एक कटोरी नाप करके seviyan डाल देनी है। तो मैंने यहाँ पर ऐसे अंदाजे से डाल दिया है, लेकिन अगर हम यहाँ पर इसको नापेंगे तो ये पूरी एक कटोरी है। अब हमें यहाँ पर डाल देना है देसी घी। तो ज़्यादा घी हम यहाँ पर नहीं डालेंगे, सिर्फ एक चम्मच हमें यहाँ पर घी डाल देना है। बहुत ही कम घी में ये बन करके तैयार हो जाती हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर इसको एक मिनट के लिए और हमें घी में भून लेना है। घी में भूनने से एकदम खिली खिली बन करके तैयार होंगी और साथ ही साथ टेस्ट भी यहाँ पर दो गुना आता है। तो बस इस तरह से हमें इसको लगातार चलाते जाना है और लो टू मीडियम गैस की फ्लेम पर हमें यहाँ पर इसको भून लेना है। तो मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से भून करके तैयार कर लिया है और जो हमारा गुड़ का पानी है वो भी साइड में अच्छे से उबल के तैयार हो चुका है। तो बस गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर ऑफ़ कर देनी है और हमें यहाँ पर लेनी है छलनी, जिससे हम चाय को छानते हैं। तो उससे हमें यहाँ पर इसको छान लेना है गुड़ के पानी को। जो भी गुड़ के अंदर एक्स्ट्रा होगा वो निकल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें यहाँ पर बहुत ही सावधानी से पानी को डालना है, क्योंकि पानी भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म है और साथ ही साथ seviyan भी गर्म है। तो इस टाइम पर गैस की फ्लेम आपको बिल्कुल लो कर देनी है और लो फ्लेम पर हमें यहाँ पर पानी को डालते जाना है। तो यहाँ पर हमने पानी को डाल दिया है। अब हमें यहाँ पर इसको अच्छे से लगातार चलाते जाना है। गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर लो टू मीडियम ही रखनी है और दो से तीन मिनट लगेगी इसको पकने में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अच्छे से हमने इसको मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसको ढक करके रख देना है। ढकने से जो हमारी seviyan हैं बहुत ही जल्दी से पक करके तैयार हो जाएगी। तो दो मिनट के लिए हमें इसी तरह से इसको ढक करके रख देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो मिनट हो चुकी है। दो मिनट के बाद देखेंगे आप यहाँ पर seviyan जो हैं अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो पानी है सेवियों ने अच्छे से अब्जॉर्व कर लिया है। तो इतना ही हमें यहाँ पर इसको पकाना है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देने हैं ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद एक बार और अच्छे से हमें यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी से झटपट बनने वाली हमारी ये रेसिपी है और साथ ही साथ बहुत ही हेल्दी भी है।
तो जब भी आपका कुछ हेल्दी और मीठा खाने का मन करे तो आप फटाफट से ये वाली seviyan बना करके तैयार कर सकते हैं। अब इसको वापस से हमें दो से तीन मिनट के लिए ढक करके रख देना है, लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर डाल देना है एक चम्मच घी। आप चाहें तो डालें, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, इसी तरह से भी खा सकते हैं। अगर आप ज़्यादा घी खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप यहाँ पर घी को स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच घी और डाल दिया है। अब इसको वापस से हमें ढक करके रख देना है दो से तीन मिनट के लिए, ताकि जो भी इसके अंदर थोड़ी बहुत कसर रह गई है वो अच्छे से हमारी जो सेमियाँ पक करके तैयार हो जाएगी। वैसे ये सेमियाँ अच्छे से पक चुकी हैं, लेकिन इस तरीके से दम देने से और भी ज़्यादा अच्छी खिली खिली हमारी seviyan बन करके तैयार हो जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं इसको रखे हुए और दो मिनट के बाद आप देखेंगे seviyan बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर पक कर के तैयार हो चुकी हैं और कलर आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। तो जब भी हम कोई रेसिपी बनाते हैं तो हमें यहाँ पर अलग से कलर डालना पड़ता है, लेकिन हमने यहाँ पर गुड़ डाला है तो गुड़ का अपना ही एक नेचुरल कलर यहाँ पर आया है और कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा है और seviyan भी आप देख सकते हैं एकदम खिली खिली हमारी seviyan बन कर के तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स गर्मा गर्म सेवियों को सर्व करेंगे। तो यहाँ पर आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जो आप दूध वाली seviyan बना करके खाते हैं उससे कई गुना ज़्यादा ये टेस्टी बन करके तैयार होती है और साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें, बच्चे हों, बड़े हों, कोई भी हो, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, सभी की ये फेवरेट बन जाएगी। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही कम सामान के साथ और बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी हमारी ये seviyan बन कर के तैयार हुई हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।